की सीमाएं बनेंगी। तो मेरा टॉपिक है आज भारत की सीमाएं। पहले इसका चार्ट बनाएंगे, फिर वही एक तरफ थ्योरी एक तरफ मैपिंग करेंगे। दो तरीके से हम लोग को भारत की सीमाओं का अध्ययन करना है। एक, भारत की स्थल सीमा, ठीक है, स्थल सीमा, इसको मैं कहता हूं स्थल सीमा, और दूसरा भारत की जल सीमा, ठीक है। स्थल सीमा का मतलब है कि कहां कहां तक भारत का स्थलखंड फैला है, इसके बारे में हम इसमें अध्ययन करेंगे। और जल सीमा का मतलब होता है कि कहां कहां तक महासागर के अंदर, पानी के अंदर भारत कहां कहां तक फैला हुआ है। भारत को अगर मैं यहां पर एक मैप से आपको बताऊं, सिंपल कर दूं इसको समझने के दृष्टिकोण से, तो ये भारत है, ठीक है, भारत का मैप, और ये म्यांमार हो गया, यहां अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, और ये पाकिस्तान हो गया। तो अंदर ही अंदर ये इस तरीके से अंदर ही अंदर स्थल के रूप में यहां पर भी भारत की जो सीमा है वो स्थल सीमा में पड़ेंगे। और पानी में ये आपका अरब सागर है, ये बंगाल की खाड़ी है, और ये हिंद महासागर है। हालांकि ये दोनों हिंद महासागर का ही भाग है। क्या पानी में भी कहीं तक हमारा हिस्सा बनता है पानी के अंदर? तो पानी के अंदर भी हिस्सा बनता है, उसको पढ़ेंगे हम जल सीमा के अंदर। आया लॉजिक समझ में? ये मैं क्या बात कर रहा हूं, वापस मिटाता हूं, पहले इसको अध्ययन करते हैं। सबसे पहले स्थल सीमा को समझते हैं और फिर एक डायग्राम बना करके मैं आपको स्थल सीमा के बारे में बताऊंगा। भारत की स्थल सीमा आपको दो तरीके से पढ़नी है। एक, भारत के स्थलीय राज्यों की सीमा और दूसरा तटीय सीमा, ये अलग करना है, ठीक है। भारत के ऐसे राज्य जिनके तट नहीं है उनकी अंतरराष्ट्रीय सीमा कितनी बनती है और एक तट वाली सीमा कितनी बनती है। तो भारत की जो स्थल सीमा है ये 15,200 किलोमीटर है और तटीय सीमा 7,516.6 किलोमीटर है। अगर मैं इसको तोड़ूं, तटीय सीमा को दो तरीके से तोड़ा जाता है। एक, मुख्य भूमि की तटीय सीमा, ये अलग होता है, और दूसरा द्वीपों की तटीय सीमा, क्योंकि सभी द्वीपों की तटीय सीमा होगी तो द्वीपों की तटीय सीमा अलग भी पूछ लेता है। तो मुख्य भूमि की तटीय सीमा आती है इकसठ सौ किलोमीटर और द्वीपों की सीमा आती है चौदह सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। आप इसको जोड़ोगे तो यह आएगा पिचहत्तर सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। मुख्य भूमि की स्थल सीमा जहां पर तट की सीमा नहीं है वो है पंद्रह सौ पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर, और इन दोनों को जोड़ोगे तो आपको भारत की कुल सीमा, हम इसको कुल सीमा भी बोल सकते हैं, स्थल सीमा को ही भारत की कुल सीमा के तौर पर देखा जाता है। जल का कॉन्सेप्ट पूरा अलग हो जाता है। तो 15,200 प्लस 7,516 कितना हो जाएगा? बाईस हजार सात सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। ये भारत की भूमि की, किसकी? भूमि की कुल सीमा है। आप इसको भारत की भूमि की कुल सीमा भी याद रख सकते हो। अब सर ये आया कैसे? तो यहां पर मैं एक मैप बना रहा हूं, आप इस मैप पर भी ध्यान देना कि मैं क्या बात कर रहा हूं। मेरे ख्याल से मैप बनाना अब आपको आ गया होगा, नहीं आया होगा तो प्रैक्टिस जरूर करें। छोटे मोटे द्वीप देखिए, सबसे पहले समझते हैं कि भारत की स्थल सीमा का मतलब क्या है। तो यहां तक, यहां से लेकर के गुजरात का एक काठियावाड़ा, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, यूपी, बिहार, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा वगैरह, ये सब लगा करके पश्चिम बंगाल यहां तक, ये जो पूरी की पूरी जो क्षेत्र है इसको मैं बोलूंगा कौन सी सीमा, ये हो जाएगा यहां से लेकर के यहां तक पंद्रह सौ दो सौ किलोमीटर सीमा। आया समझ में? यहां से मैं इंच टेप लेकर के, फीता लेकर के जाऊं तो ये पूरी सीमा यहां से यहां से यहां तक कितनी बन रही है, पंद्रह सौ दो सौ किलोमीटर। अब पश्चिम बंगाल के यहां से पानी शुरू हो जाता है, तट शुरू हो जाता है, और गुजरात के कच्छ से यहां से तट शुरू हो जाता है। तो यहां से लेकर के यहां तक की सीमा, फीता लेकर के ऐसे जाऊंगा मुख्य भूमि के और चलता जाऊंगा चलता जाऊंगा, तो ये जो सीमा बनेगी ये कितनी बनेगी, इकसठ सौ किलोमीटर। ये क्या होगी, ये तटीय सीमा। किसकी तटीय सीमा? मुख्य भूमि की। मुख्य भूमि का मतलब क्या है, जो ये एक सिंगल डायग्राम, एक सिंगल स्थलखंड बन रहा है भारत का।
अब अगर मैं ये लक्षद्वीप के छोटे छोटे द्वीपों के किनारे किनारे में फीता लेके घूमूं और सारे अंडमान निकोबार के द्वीपों के किनारे में फीता लेके घूमूं तो इससे बनता है, इन दोनों से मिलकर के क्या बनता है, द्वीपों की तटीय सीमा। तो ये कितना आ जाता है, चौदह सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर। कुल तटीय सीमा कैसे बनेगा, सोलह इकसठ सौ प्लस चौदह सौ। और सारी सीमा कैसे बनेगी, तो उसमें यह भी जोड़ देंगे। आया तर्क समझ में आपको? अब फैक्ट कितने बनेंगे सर इसमें से? पहला फैक्ट आपसे यही पूछेगा भारत की कुल सीमा कितनी है। दूसरा पूछेगा केवल स्थल वाले हिस्से की सीमा कितनी है, तट को छोड़ करके। तीसरा पूछेगा मुख्य भूमि की तटीय सीमा कितनी है। चौथा पूछेगा द्वीपों की तटीय सीमा कितनी है। और घुमाएगा कभी कभी पूछेगा कि तटीय कुल सीमा कितनी है। आया तर्क समझ में? इस प्रकार से आपको भारत की कुल सीमा याद रखनी है। अब इसके बाद जल सीमा बाद में पढ़ेंगे। इसके बाद हम जब अगला टॉपिक पढ़ेंगे तो हम इस अंतरराष्ट्रीय सीमा से सटे हुए जो देश है, अपने स्थल खंड से जुड़े हुए पड़ोसी देश के बारे में पढ़ेंगे, कौन-कौन से देशों से क्या सीमा है, उस रेखा का नाम क्या है, कितने राज्यों से है। और फिर जब जल सीमा का कॉन्सेप्ट आएगा तो यहाँ जल वाले जो सीमा जिन देशों से बन रहे हैं उसका कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। तो ये दो तर्क है आपको भारत की जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है इसके बारे में आपको किस तरीके से अध्ययन करना है। ये अंतरराष्ट्रीय सीमा है, तो इसकी थ्योरी लिखिए, लिखिए उधर का भी लें। ये है मैप, ठीक है। अब ये स्टैंडर्ड मैप हो गया है, इसके अंदर जितनी भी बातें बताऊंगा मैं वो इसी के अंदर बताऊंगा। सबसे पहले आपको पढ़ना है भारत के पड़ोसी राष्ट्र, जो हमारी स्थल से जुड़े हुए पड़ोसी राष्ट्र हैं वो कौन-कौन से हैं। तो भारत की सबसे ज्यादा सीमा कौन से पड़ोसी राष्ट्र से मिलती है? देखो कुल कितने राज्य हैं हमारे पड़ोसी, सात राज्य हैं, ठीक है, कुल सात। ये फैक्चुअल चीजें सीधा सीधा याद रखना, ठीक है। सर्वाधिक सीमा का मैं एक क्रम दे रहा हूं और यह क्रम है अवरोही क्रम। अवरोही क्रम का मतलब घटते हुए क्रम है कि सबसे ज्यादा सीमा किस राज्य से बनती है। तो सबसे पहला राज्य आ जाता है, देश आ जाता है बांग्लादेश। बांग्लादेश से चार हजार निन्यानवे किलोमीटर के आसपास की हमारी सीमा है। तो आप औसतन याद रखोगे, उसके बाद है चीन, चीन के साथ चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा है। उसके बाद आता है पाकिस्तान, पाकिस्तान के साथ तैतीस सौ तेईस किलोमीटर सीमा है, विवादित है लेकिन इतना ही याद रखना है। उसके बाद आता है नेपाल, नेपाल के साथ सत्रह सौ सत्तावन किलोमीटर के आसपास सीमा आती है। उसके बाद आता है म्यांमार यानी कि भूटान, उसके साथ सोलह सौ तिरतालीस किलोमीटर के आसपास की सीमा बनती है। उसके बाद आता है भूटान, छह सौ निन्यानवे किलोमीटर की सीमा आती है। और लास्ट में जो राज्य आता है यह आता है अफगानिस्तान, इसके साथ एक सौ छह किलोमीटर की सीमा आती है। परंतु आपको पता होना चाहिए कि अफगानिस्तान पीओके वाले क्षेत्र से जुड़ा हुआ है भारत से, और वो अभी भी विवादित चल रहा है। हमने नक्शा बना जरूर दिया कि ये हमारा है, मगर राजनीतिक रूप से अभी उस पर हमारा अधिकार नहीं है। तो हमें पढ़ाया क्या जा रहा है और जमीन में क्या है, इनमें अंतर हो सकता है। वनडे में तो जो पढ़ाया जाता है वही फैक्ट्स याद रखने होते हैं, राजनीतिक रूप में वो सवाल उस हिसाब से बना करके देता है। तो सर्वाधिक सीमा भारत की किस देश के साथ है? बांग्लादेश के साथ। सबसे कम सीमा किस देश के साथ है? और अगर वो पूछेगा पाक अधिकृत कश्मीर को छोड़ करके सबसे ज्यादा किस देश का, सबसे कम किस देश के साथ सीमा है, तो ये याद रखना है भूटान। इनमें से जो सबसे ज्यादा और सबसे कम है उसका तो सीमा याद रख लेना, बाकी का आप औसत याद रखोगे, औसतन कि ठीक है चार हजार, चौंतीस सौ, तैतीस सौ, सत्रह सौ, सोलह सौ, सात सौ, ऐसे करके आप औसतन याद रख सकते हो। आई बात समझ में? तो यहां अगर मैं मैप पढ़ूंगा तो पाकिस्तान के साथ हमारी सीमा कहां से कहां तक है? यहां से शुरू हो जाएगा, ठीक है, यहां से यहां तक पाकिस्तान के साथ सीमा हो जाएगी। चीन के साथ सीमा यहां से शुरू हो जाएगी यहां तक, और उसके बाद फिर शुरू होगी यहां से लेकर के यहां तक। तो चीन के साथ यहां से और फिर थोड़ा सा अरुणाचल प्रदेश में। अभी मैं राज्यों का क्रम बताऊंगा ना तो उसको और मैप में लगा दूंगा। नेपाल के साथ सीमा केवल इधर, उसके बाद भूटान के सीमा इधर, और बांग्लादेश के साथ सीमा इधर बनेगी, और म्यांमार के साथ सीमा इस तरफ बनेगी। आया तर्क समझ में? ये आपने नोट कर लिया, हूबहू कर लिया। चलिए, अब भारत के पड़ोसी राष्ट्र कुल सात हैं जिनके साथ उनकी सीमा ये है। अब हम लोग देखेंगे कि हर एक देश के साथ हमने सीमा निर्धारण करने के लिए कौन सा समझौता बनाया है। आपने रेखाएं सुनी होंगी कुछ, रेडक्लिफ रेखा, मैकमोहन रेखा, ऐसी कुछ रेखाएं सुनी है ना। इन रेखाओं का अध्ययन करेंगे तो आपको वहां से दो तरीके के सवाल आएंगे, कौन से देश के साथ कौन कौन सी सीमाएं हैं, कब खींची गई है और कौन कौन से राज्यों में वो सीमाएं फैली हैं, राज्य के हिसाब से भी आएगा। ठीक है, तो पहले ज्यादा कंफ्यूजन ना करने के लिए मैं रेखा अलग कर दूंगा और किस देश के साथ कितने राज्यों की सीमा है उसको अलग कर दूंगा मैं। चलिए, सबसे पहले हमारे भारत के पड़ोसी राष्ट्रियों राष्ट्र के साथ अंतरराष्ट्रीय सीमा समझौते कौन कौन से हैं इसको देखते हैं। सबसे पहले हम लोग लेते हैं अपने प्रिय पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान। ठीक है, आप लोग लिखते जाना। पाकिस्तान के साथ आपको दो सीमा रेखाएं याद रखनी है। पहली रेखा याद रखनी है आपने रेड क्लिफ। कौन सी रेखा है? रेड क्लिफ रेखा। इसको कब खींचा गया था? 15 अगस्त 1947। हालांकि इसका प्रकाशन जो हुआ था पेपर में, यह प्रकाशन हुआ था 17 अगस्त 1947। तो दोनों तरीके से सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, रेड क्लिफ रेखा 15 अगस्त 1947 और 17 अगस्त 1947 में इसका प्रकाशन हुआ था। आई बात समझ में? एक तो यह याद रखना है। कौन से राज्य में है ये विभाजन करता है? वर्तमान में जम्मू और कश्मीर। आई बात समझ में? जम्मू और कश्मीर, इसके अलावा पंजाब, उसके अलावा राजस्थान, ठीक है, और गुजरात। कितने राज्यों में है रेडक्लिफ रेखा? चार राज्यों में है। यहां पर मैं दिखा रहा हूं, देखो यहां से शुरू होती है रेडक्लिफ रेखा, इधर से इधर से इधर से इधर से यहां, और यहां से यहां से यहां तक है। वैसे वो बात अलग है कि ये इलाका हमारा अभी छूटा हुआ है, पर आप यहीं तक लेकर के चलोगे। ये है आपकी रेडक्लिफ रेखा। कोई दिक्कत है यहां तक समझने में? कितने राज्य हैं इसके अंदर? एक है गुजरात, दूसरा है राजस्थान, मैं इंग्लिश में कर रहा हूं R A J P U N और जे एंड के। इसका उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर का क्रम भी पूछा जाता है। दूसरी चीज, दूसरी रेखा जो पाकिस्तान के साथ है यह है L O C। L O C का मतलब क्या हो गया? Line of control. इस लाइन ऑफ कंट्रोल को कब खींचा गया था?
3 जुलाई 1972, जब पाकिस्तान और इंडिया का युद्ध हुआ था बांग्लादेश की आजादी के लिए, तब यह रेखा खींची गई थी। और यह रेखा किस राज्य में है? केवल जम्मू और कश्मीर में है। तो यहां से खींची गई है एक छोटी सी रेखा एलओसी। ये एलओसी पाक अधिकृत कश्मीर, जिसको पीओके बोलते हैं, और भारत का जो कश्मीर है, इन दो क्षेत्रों को विभाजित करता है। हमारी सेना लास्ट यहां पर है। आई बात समझ में? तो एलओसी कहां पर है? केवल और केवल एलओसी जम्मू कश्मीर के अंदर खींची गई है और इसका प्रकाशन हुआ था सत्रह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ बहत्तर में। तो ये दो सीमा समझौता हमने किसके साथ किया है? रेडक्लिफ के साथ किया है। आ रहा समझ में? चलो इसकी थ्योरी लिखो। बाद अब दूसरा राज्य जो है ये हम लेंगे, महत्वता के आधार पर चीन लेंगे। तो चीन के साथ हमारी फिर से दो अंतरराष्ट्रीय सीमाएं हैं। पहली जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है इसको कहते हैं मैकमोहन रेखा। कौन सी रेखा है? मैकमोहन रेखा। ये मैकमोहन रेखा कब खींची गई थी? 1914 में एक समझौता हुआ था जिसको कहते हैं शिमला समझौता। तो ये याद रखना है आपने कि मैकमोहन रेखा कब खींची गई थी? 1914 के शिमला समझौते में तिब्बत के चक्कर में ये रेखा हमें खींची गई थी। दूसरी चीज, मैकमोहन रेखा कौन से राज्य में स्थित है? तो आपने केवल याद रखना है कि ये अरुणाचल प्रदेश में है और किसी राज्य में नहीं है। तो आप इधर आओगे तो ये कौन सा देश है? भूटान। भूटान के बाद यहां से लेकर के यहां तक ये जो रेखा है चीन के साथ, इसका नाम है मैकमोहन रेखा। आया तर्क समझ में? मैकमोहन रेखा कहां से कहां तक है? दूसरी रेखा, दूसरी जो रेखा है चीन के साथ, इसको कहते हैं L A C. L O C अलग है, एल ए सी अलग है। इसको अंग्रेजी में कहते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। इसका निर्धारण हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में। और यह भारत के कौन-कौन से राज्यों को चीन से अलग करता है? तो सबसे पहले आपने जम्मू कश्मीर लेना है, उसके बाद हिमाचल प्रदेश लेना है, क्रम में बता रहा हूं मैं, उसके बाद उत्तराखंड लेना है और उसके बाद सिक्किम लेना है। सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग सिक्किम है, क्योंकि ऐसा लगता है सिक्किम उधर है तो मैकमोहन रेखा से वो अलग हो रखा होगा। तो मैकमोहन रेखा कहां पर देखो, यहां से सॉरी एलएसी कहां से शुरू होती है? यहां से शुरू होती जम्मू कश्मीर में लद्दाख वाला क्षेत्र, फिर हिमाचल, उसके बाद उत्तराखंड, फिर यहां नेपाल आ जाता है, फिर यहां पर सिक्किम, इतने इलाके में यहां पर है आपकी एलएसी।
Line of actual control, जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में हमने खींची थी। संशोधित रेखा है, मैकमोहन की ही रेखा थी ये। पहले पहले ये रेखा पूरी मैकमोहन रेखा आती थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में हमने इसको संशोधित करके ये नया नाम दिया। भाई एक सवाल उत्तराखंड के पेपरों में आता है, आप लोग उत्तराखंड की अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ पढ़ते होंगे, तो मुझे ये बताइए उत्तराखंड की कितने देशों के साथ सीमा बनती है अंतर्राष्ट्रीय सीमा? तीन। कौन सा है? चार देश। अरे उत्तराखंड की कितने देशों के साथ सीमा है? दो ही तो देश है, एक चीन है और एक नेपाल है। और किसको पकड़ के ला रहे हो आप? चीन के साथ हमारी जो रेखा खींची है बॉर्डर पर, उसका नाम क्या है? पढ़ा है ये आपने उत्तराखंड में कभी? उसका नाम है एलएसी। और नेपाल के साथ जो रेखा है उसका नाम क्या है? सर वहां तो रेखा ही नहीं है, फ्री जा रहे हैं आ रहे हैं। नहीं, रेखा है, समझौता है, अभी देखेंगे कौन सी समझौता है। तो चीन वाला समझ में आ गया, इसको आपने लिख लिया, लिखिए इसकी थ्योरी फटाफट कीजिए। इसके बाद अगला देश, तो चीन के बाद महत्वता के आधार पर अब अगला देश है हमारा बांग्लादेश। कौन सा देश? बांग्लादेश। मिटा दूं ये, चलिए अब देखो बांग्लादेश थोड़ा सा विवादित जाएगा, ठीक है। कैसे विवादित जाएगा? पहले हमारी बांग्लादेश के साथ जो सीमा समझौता बनती थी, जो सब पहली, वो बनती थी रेडक्लिफ। रेडक्लिफ रेखा के हिसाब से ही हम बांग्लादेश और इसको अलग कर रहे थे, क्योंकि जब रेडक्लिफ रेखा उन्नीस सौ सैंतालीस में खींची गई थी तो वो पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान के हिसाब से खींची गई थी। तो रेडक्लिफ ने हमें यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां तक, ये है बांग्लादेश की सीमा। अगर आप बांग्लादेश बनाओगे तो ऐसा बनता है, यहां पर खींच दी थी रेडक्लिफ रेखा। तो कुछ जगहों पर समझौता रेडक्लिफ रेखा से हो रखा है, लेकिन दूसरी जो सीमा है, एक सीमा और खींची गई थी बांग्लादेश के साथ, इसको कहते हैं जीरो रेखा, और यह 2012 में खींची गई थी त्रिपुरा राज्य में। तो त्रिपुरा राज्य यहां पर है, देखो ऐसे करके ऐसे आता है, तो यहां से लेकर के यहां तक ये वाली जो रेखा है इसका नाम है जीरो रेखा। किसके साथ बन रही है ये? त्रिपुरा के साथ। तो ये पेपर में आता है कि बांग्लादेश और त्रिपुरा के मध्य जो सीमा है उस सीमा का नाम क्या है? जीरो रेखा। अब दोस्तों रेडक्लिफ रेखा में अभी संशोधन किया हमने कुछ जगहों पर। 2015 में हमने एक समझौता संविधान संशोधन करा था, जिसको हम 101वां संविधान संशोधन भी बोलते थे, सॉरी 100वां संविधान संशोधन। ये 100वां संविधान संशोधन क्या था? इसका नाम था भारत बांग्लादेश भूमि समझौता, याद है ये हमने समझौता करा था और यहां पर चार राज्यों की सीमा आदान प्रदान करी थी हम लोगों ने। इससे पश्चिम बंगाल, आसाम, मेघालय, सॉरी मिजोरम और त्रिपुरा, इन राज्यों की सीमा में परिवर्तन लाया गया था। तो आप नाम के तौर पर याद रखोगे कि हमारे बीच में जो अभी लेटेस्ट हाल हाल फिलहाल या ताजा ताजा जो सीमा समझौता हुआ है उसका नाम है भारत बांग्लादेश भूमि समझौता। कितने राज्यों को प्रभावित करता था ये? चार राज्यों को प्रभावित किया है इसने। तो ये रेखाएं हैं। अब देखिए पेपर में यदि वन लाइनर क्वेश्चन आएगा कि रेडक्लिफ रेखा किस देश के साथ समझौता बनाती है, तो आप बांग्लादेश के लिए नहीं याद रखोगे उसको, उसको आप किसके लिए याद रखोगे? पाकिस्तान के लिए ही याद रखोगे। तो निष्कर्ष के तौर पर बांग्लादेश के साथ हमारी जो समझौता है सीमा को, उसका नाम है जीरो रेखा और भारत बांग्लादेश भूमि समझौता। आया समझ में? आ गया, क्लियर हो गया? थ्योरी लिखिए। जो देश है चौथा राष्ट्र, ये हम लोग ले लेते हैं नेपाल, ठीक है। तो नेपाल के साथ भारत नेपाल शांति समझौता है और भारत नेपाल शांति समझौता उन्नीस सौ पचास में बना था। तो भारत नेपाल शांति समझौता यह बोलता है कि हम लोगों की कई महीनों में आवाजाही मुक्त होगी, फ्री होगी, ठीक है। तो कोई बहुत कठोर सीमा नहीं है भारत नेपाल की, तो इसको बोलते हैं भारत नेपाल शांति समझौता। बस इतना याद रखना है। उसके बाद ले लेते हैं भूटान, ठीक है। तो भूटान के साथ हमारी भारत भूटान शांति समझौता है। तो इसके लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं है कि भूटान का वो पूछेगा। उसके बाद आ जाते हैं म्यांमार। म्यांमार के साथ जो सीमा समझौता है इसको कहते हैं इंडो म्यांमार बैरियर। बैरियर का मतलब होता है सीमा। तो यहां से अरुणाचल प्रदेश से लेकर के नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, यहां तक म्यांमार के साथ सीमा पड़ती है और उस सीमा का नाम है इंडो म्यांमार बैरियर। इस सीमा का निर्धारण हो गया था 1935 में और म्यांमार भारत से पृथक हुआ था 1937 में। हालांकि ये जो सीमा है ये लागू हुई थी 1944 में।
तो आपको एक क्वेश्चन पूछेगा इंडो म्यांमार बैरियर, तो आप 1935 याद रख सकते हो, क्योंकि 1935 के अधिनियम में बात रखी हुई थी कि भारत और म्यांमार को अलग-अलग कर दिया जाएगा, दो राष्ट्र। उसके साथ साथ 1937 में म्यांमार पूर्ण रूप से भारत से अलग हो गया था और जो सीमा अंग्रेजों ने तय की थी उसका प्रकाशन 1944 में हुआ था। तो म्यांमार के साथ ये वाली सीमा है और इसके बाद आता है अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान से जो रेखा है उसको कहते हैं डूरंड रेखा। ये डूरंड रेखा कब खींची गई थी? 1893 में खींची गई थी। लेकिन आज यानी कि वर्तमान में यह पूछेगा कि डूरंड रेखा किस किस देश को विभाजित करता है, तो अब ये आ जाता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान। हुआ यह था 1893 में इधर का ये पूरा का पूरा पाकिस्तान वाला क्षेत्र भारत में था और इस तरफ आपका हिंदू कुश की पहाड़ियां थी। तो ये जो हिंदू कुश की पहाड़ियां हैं ये ऊपर अफगानिस्तान और नीचे भारत को उस समय विभाजित कर रहा था। तो ड्यूरंड रेखा यहां से हिंदू कुश के समांतर में खींची गई है और क्योंकि यहां से ऐसे है अफगानिस्तान, तो ये 106 किलोमीटर वाला क्षेत्र अभी पीओके पे टच होता है, जो भारत के अंदर हम मान के चलते हैं, उसके हिसाब से हम लोग ड्यूरंड रेखा को भारत के साथ जोड़ रहे हैं। अन्यथा ड्यूरंड रेखा वर्तमान दृष्टिकोण में पाकिस्तान और अफगानिस्तान को पृथक करता है। आए आपको तीन सारी की सारी सीमाएं समझ में आ गई। सारे पड़ोसी राज्यों के साथ क्या हमारे सीमा समझौते हैं ये मैंने लिख दिए हैं। ज्यादातर आपसे जो सीमा पूछेगा वो भारत और चाइना, भारत और पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश ये पूछेगा, ये नेपाल वेपाल वाले नहीं पूछेगा। ठीक है, इसकी थ्योरी कीजिए।